Hello everyone, welcome back to Tayari online. मैं सुधा। आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पहला अध्याय ध्वनि पढ़ेंगे। ध्वनि एक कविता है जिसके लेखक हैं Suryakant Tripathi Nirala जी। कविता को पढ़ने से पहले कवि के बारे में हम संक्षिप्त में जान लेते हैं। कवि Suryakant Tripathi Nirala जी छायावादी युग के कवि हैं। उनका जन्म सन अठारह ईस्वी में बंगाल के महिषादल में हुआ था। उनका जीवन बहुत ही अभावों में बीता। कवि ने लिखा है, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। उन्होंने अपने जीवन में बहुत ही संघर्ष किया है। अपने जीवन काल में उन्होंने कई रचनाएं की, जिसमें प्रसिद्ध रचनाएं हैं परिमल, अनामिका, गीतिका, कुकुरमुत्ता, आराधना, नए पत्ते, तुलसीदास इत्यादि। चलिए अब हम उनके द्वारा लिखित कविता को पढ़ते हैं और देखते हैं कि कवि Suryakant Tripathi Nirala जी इस कविता के माध्यम से हमें क्या कहना चाहते हैं। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है। मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। सबसे पहले कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। अंत शब्द का अर्थ होता है समाप्ति। मृदुल शब्द का अर्थ है कोमल। वसंत शब्द का अर्थ है फूल खिलने की ऋतु, यानी जिस ऋतु में प्रकृति जो है वह सुंदर सुंदर फूलों से, हरी हरी पत्तियों से लद जाता है, वह ऋतु कहलाता है वसंत ऋतु। अब कविता का भाव समझिए। कवि प्रकृति के चित्रण के द्वारा युवा पीढ़ी को समझाना चाहते हैं कि वह अपने आलस को छोड़े और नए उत्साह, साहस और जोश के साथ जीवन का आनंद ले। प्रकृति में फूलों की भरमार है और उनकी सुंदरता और खुशबू चारों तरफ फैली हुई है। अभी इस समय का अंत नहीं होगा। कवि कहते हैं कि वह बसंत उनके जीवन में अभी-अभी तो आया है, अर्थात जीवन में उत्साह और जोश की भरपूर क्षमता है। अभी कुछ दिन ठहरेगा, अभी इसका अंत नहीं होगा। तो बच्चों, इन पंक्तियों में कवि छिपे हुए तरीकों से कह रहे हैं कि उनका मन जोश और उत्साह से भरा हुआ है। जब तक वे अपने लक्ष्य को पा नहीं लेते तब तक हार नहीं मानेंगे। तो हमें भी अपने लक्ष्य को पाने के लिए जोश और उत्साह के साथ आगे बढ़ना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, तभी हम अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे।
हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्युष मनोहर। कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। पात शब्द का अर्थ होता है पत्ता, गात शब्द का अर्थ होता है शरीर, स्वप्न यानी सपना। एक शब्द यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बच्चों, मृदुल कर। मृदुल मतलब क्या होता है? मृदुल, मृदुल शब्द का अर्थ होता है बच्चों कोमल, और कर शब्द का अर्थ होता है हाथ, यानी कि प्यार से जब हम किसी भी वस्तु पर हाथ फेरते हैं तो कहते हैं मृदुल कर। कलियों यानी कि थोड़ी खिली हुई कलियां। आपने देखा होगा जो फूल पूरी तरीके से खिला नहीं होता है, जो थोड़ा सा खिला होता है, उसे हम कलियां कहते हैं। प्रत्युष शब्द का अर्थ होता है सवेरा, सुबह का जो समय होता है उसे कहते हैं प्रत्युष। मनोहर यानी सुंदर। तो चलिए अब इन पंक्तियों का भाव आपको समझाया जाए। इन पंक्तियों में कवि निराला जी ने प्रकृति का बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। कवि कहते हैं कि चारों तरफ हरे भरे पेड़ हैं और पौधों पर खिली कलियां मानो अब तक सो रही हैं। मैं सूरज को यहाँ खींच लाऊंगा और इन सोई कलियों को जगाऊंगा। यानी जो कलियां अभी तक निद्रा से बाहर नहीं निकली हैं उन्हें वह जगाएंगे। तो इन पंक्तियों में कवि ने हारे हुए और निराश लोगों को सोया हुआ कहा है, कलियां कहा है। जिस प्रकार सूरज के आ जाने से सभी पेड़ पौधे और कलियों में जान आ जाती है, ठीक उसी प्रकार निराला जी अपने प्रेरणा रूपी सूर्य से निराश लोगों के मन में उत्साह और उल्लास भरना चाहते हैं। इस तरह ध्वनि कविता में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी जी जीवन से हार मान चुके लोगों को नया जीवन देना चाहते हैं। तो बच्चों, ये था दूसरी पंक्ति का भावार्थ। चलिए अब हम कविता की अगली पंक्ति को देखते हैं। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, हैं मेरे वे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। पुष्प पुष्प, पुष्प शब्द का अर्थ होता है फूल, और यहाँ पर दो बार उस शब्द का प्रयोग किया गया है। तंद्रालस, तंद्रालस शब्द का अर्थ होता है नींद से अलसाया हुआ। तंद्रालस यानी नींद से अलसाया हुआ। जब हम सो के उठते हैं तो कैसे हमारे शरीर में आलस रहता है, तो इसे कहते हैं तंद्रालस। लालसा यानी इच्छा, लालच। नव शब्द का अर्थ होता है नए, अमृत शब्द का अर्थ है सुधा। सहर्ष यानी खुशी के साथ, सहर्ष शब्द का अर्थ होता है खुशी के साथ। और सींच यानी सिंचाई।
द्वार दरवाजा को कहते हैं। अनंत शब्द का अर्थ है जिसका कभी अंत न हो। अनंत शब्द का अर्थ है जिसका कभी अंत न हो। अंत शब्द का अर्थ होता है खत्म, समाप्त। अब इसका भाव समझिए। इन पंक्तियों में कवि बसंत रूपी उम्मीद बनकर सोए अलसाए फूलों रूपी उदास लोगों से आलस और उदासी बाहर निकाल लेने की बात कर रहे हैं। कहते हैं कि तुम अपने मन को उत्साहित करो, इस आलस और उदासी को छोड़ो। वो इन सभी लोगों को नया जीवन देना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने कहा है कि मैं हर पुष्प से आलस और उदासी खींचकर उसमें नए जीवन का अमृत भर दूंगा, यानी उनमें उत्साह भर दूंगा। dhwani कविता की इन पंक्तियों में कवि निराला जी कहते हैं कि मैं सोए हुए फूलों, यानी जो लोग निराश हैं, निराश लोगों को जीवन जीने की कला सिखा दूंगा। फिर वो कभी उदास नहीं होंगे और अपना जीवन सुख से व्यतीत कर पाएंगे। कवि का मानना है बच्चों कि अगर युवा पीढ़ी परिश्रम करेगी तो उसे मनचाहा लक्ष्य मिलेगा। यदि आप मेहनत करोगे तो आप जीवन में जो पाना चाहते हो उसे आप पा लोगे। तो कवि यह जानते हैं कि युवा पीढ़ी अगर परिश्रम करेगी तो वह उस लक्ष्य को अवश्य पालेगी जिसे वह पाना चाहती है, और इस आनंद का कभी अंत नहीं होगा। हमेशा इंसान को उत्साह के साथ जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। इस प्रकार कवि कहते हैं कि जब तक वो थके हारे लोगों और युवा पीढ़ी को सही राह नहीं दिखा देंगे तब तक उनका अंत होना क्या है, असंभव। तो मेरे ख्याल से बच्चों इस कविता को आप बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार मैं इसका सार आपको सुना देती हूँ। इस कविता में कवि का जीवन के प्रति आशावादी दृष्टिकोण दिखाया गया है। हम सभी जानते हैं बच्चों कि Suryakant Tripathi Nirala जी का जीवन बहुत ही अभावों में, बहुत ही संघर्षों में बीता। इसके बावजूद वह जीवन में उत्साह के साथ आगे बढ़ते रहे। निराला जी का मानना है कि हमें जीवन के प्रति आशावादी रहना चाहिए, अपनी उम्मीद को नहीं छोड़ना चाहिए और पूरी सकारात्मकता के साथ, यानी पॉजिटिविटी के साथ और पूरे जोश और उत्साह के साथ जीवन का आनंद उठाना चाहिए। इसी वजह से कवि इस कविता में कहते हैं कि अभी उनका अंत नहीं होगा, अभी-अभी उनके जीवन रूपी वन में वसंत रूपी यौवन आया है।
कवि प्रकृति का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चारों ओर वृक्ष हरे भरे हैं, पौधों पर कलियां खिली हैं और जो अभी तक सो रही हैं, कवि कहते हैं वह सूर्य को लाकर इन अलसाई हुई कलियों को जगाएंगे और नया सुंदर सवेरा लेकर आएंगे। तो कवि प्रकृति के द्वारा निराश हताश लोगों के जीवन को खुशियों से भरना चाहते हैं। कवि बड़ी तत्परता से मानव जीवन को संवारने के लिए अपनी हर खुशी एवं सुख को दान करने के लिए तैयार हैं। वे चाहते हैं कि हर मनुष्य का जीवन सुखमय व्यतीत हो, इसीलिए वे कहते हैं कि उनका अंत अभी नहीं होगा जब तक वे सबके जीवन में खुशियां नहीं ला देते। तो बच्चों, ये कविता आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले अध्याय के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।